स्वागत है आपका अपने चैनल SSC ASPIRANT SAWAN. इस वीडियो में SSC GD के रीजनिंग के सोल्यूशन करने वाले हैं, जो सिक्स नंबर का सेट होगा। इससे पहले मैंने पाँच शिफ्ट का करा दिया है। जिन लोगों ने वो वीडियो नहीं देखे आप लोग जाके प्लेलिस्ट में जरूर देख लीजिएगा। जो जीडी का टोटल छिहत्तर शिफ्ट में एग्जाम हुआ था उन सभी के आपको लगातार रीजनिंग का सोल्यूशन मिलता जाएगा। इसी प्रकार कंटेंट बचा पाना चाहते हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जो आपको SSC GD से रिलेटेड सारे कॉन्टेंट मिलते रहेंगे, चाहे वो मैथ, चाहे वो रीजनिंग का हो, चाहे वह हिंदी का हो, वह जीएस का हो, ये सारे पेपर आप लोगों को मिलते जाएंगे। सिर्फ मैथ का ही आप लोग खुद से तैयारी कर लीजिएगा, उसका मैंने ऑलरेडी स्ट्रेटेजी वीडियो दिया हुआ है, आप लोग जाके उस वीडियो को जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर कथन निष्कर्ष का क्वेश्चन या सिलोजिज्म का क्वेश्चन है। फर्स्ट कथन क्या कहा गया है, सभी डिब्बा जो है कुत्ते हैं, यानी कि सभी डिब्बों को मानकर चलिए हम डी से लिख लेते हैं, सी, ठीक है। सभी डिब्बे वाला पार्ट क्या है, कुत्ते। कुत्ते को हम कैसे डिनोट करेंगे, ध्यान से आप लोग बस सुनते जाइएगा और देखते रहिएगा। उसके बाद देखिए कुछ कुत्ते चूहे हैं, यानी कि कुछ कुत्ते वाला पार्ट जो है चूहा है, चूहा को हम सी से डिनोट करेंगे। उसके बाद देखिए कुछ चूहे जो है सेब दिया गया, तीसरा नंबर, यानी कि कुछ चूहे वाला पार्ट जो है सेब को हम एस से डिनोट करेंगे, ठीक है। यानी कुछ इस प्रकार ये बनेगा। अब हम रिलेशन निष्कर्ष देखते हैं क्या दिया गया है। कोई डिब्बा जो है कुत्ता नहीं दिया है, क्या देखते हैं, या कुत्ता वाला ये है, कोई कुत्ता जो है नहीं, सॉरी यहाँ पर कोई डिब्बा, ये डी वाला पार्ट जो है कोई डिब्बा वाला पार्ट कुत्ता नहीं देखिए, यहाँ पर तो कुत्ता के अंदर में ही दिया गया डिब्बा वाला पार्ट, इस कारण फर्स्ट गलत हो जाएगा। यहाँ बोला गया कोई नहीं, यहाँ तो कुछ तो होगा ही, इस कारण ये गलत हो गया। दूसरा देखिए कुछ चूहे कुत्ते नहीं है, यानी कि कुछ चूहे वाला पार्ट जो है कुत्ते नहीं। देखिए यहाँ पर कुछ तो आ रहा है, लेकिन यहाँ पर क्या होना चाहिए था, कुछ रहता तो ये हो जाता डेफिनेटली, लेकिन यहाँ पर बोला गया नहीं, इस कारण ये भी गलत हो जाएगा। उसके बाद देखिए तीसरा में क्या कहा गया, कुछ सेब चूहे हैं, यानी कि सेब वाला पार्ट ये है और चूहा वाला पार्ट ये है, यानी कि कुछ तो यहाँ पर टच कर रहा है, यानी केवल तीसरा अनुसरण कर रहा है। जिनको समझ में नहीं आया है आप लोग प्लीज रिपीट करके जरूर देख लीजिएगा, आसानी से समझ में आ जाएगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप लोग बेझिझक कमेंट करके जरूर बताइएगा। यहाँ पर देखिए सीरीज का क्वेश्चन दिया गया है पाँच ग्यारह तेईस सैंतालीस पंचानवे, ये आगे रिलेशन कैसे जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें पाँच से अगर ग्यारह के पास जोड़ने की कोई कोशिश करें तो कितना है, दुगुना करना है और प्लस का वन करना है, ठीक। उसी प्रकार ग्यारह में हम दुगुना करेंगे ग्यारह दूना बाईस प्लस वन का तेईस हो रहा है, यानी कि हमें दुगुना करके प्लस वन कर देना है। तो पंचानवे में हम दुगुना कर देंगे कितना हो जाएगा, यानी कि एक सौ नब्बे हो जाएगा, और एक सौ नब्बे में हमें प्लस वन करना था, यानी एक सौ इक्यानवे मिल जाएगा, यानी कि फोर्थ नंबर करेक्ट हो जाएगा। इतना आसान क्वेश्चन था। यहाँ पर देखिए कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया गया है, क्लच को इस प्रकार लिखा गया है, क्रेडिट को इस प्रकार लिखा गया है, तो हमें बताना है वॉलेट को कैसे लिखा जाएगा। देखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को आपको इतना ज़्यादा हम प्रैक्टिस करा देंगे ना, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा देखते ही मात्र आपको आंसर पता चल जाएगा कैसे कैसे रिलेशन बन रहा है। चलिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए ध्यान से देखिए, सी से यहाँ डी है यानी कि प्लस वन बढ़ रहा है। उसके बाद देखिए एल से यहाँ पर एन बढ़ा यानी कितना बढ़ा, प्लस का दो बढ़ा। उसका यू से यहाँ पर एक्स से कितना बढ़ा, प्लस का तीन बढ़ा, यानी कि एक दो तीन इसी प्रकार ये आगे की ओर कितना डिजिट है, छः तक बढ़ेगा, यानी कि हमें उसी प्रकार आगे बढ़ाते जाना है। यानी हम बताना है कि इसका वॉलेट का था, डब्ल्यू में एक बढ़ेगा तो डब्ल्यू के बाद क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा। उसके बाद ए में दो बढ़ेगा तो यानी कि कितना हो जाएगा, एक बाद बी सी हो जाएगा। उसके बाद एल में तीन बढ़ेगा तो एल में तीन जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, एम एन ओ हो जाएगा। इसी प्रकार ये आगे की ओर बढ़ते जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि सबसे लास्ट में हमें टी में बढ़ाना पड़ेगा छः, यानी कि बीस और छः छब्बीस, छब्बीस में किसका होता है, जेड का होता है। देखिए लास्ट में जेड दिया गया, यहाँ पर है, बाकी सभी में भी है। बाकी अगर इतना से चेक करें, एक्स सी ओ यहाँ पर भी है यहाँ पर, यानी आगे हमें और चेक करना पड़ेगा, यानी कि एक एल में अगर हम चार प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर जो है पी हो जाएगा। उसके बाद ई में हम पाँच प्लस करेंगे तो पाँच पाँच दस, यानी दस किसका होता है, जे का होता है, यानी कि इतना कौन सा बन रहा है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं करना है, पहला डिजिट में one two three four five six इतना बढ़ाते जाना है सभी डिजिट में, उसी पर हमें आंसर मिल जाएगा। यहाँ पर देखिए कोडिंग डिकोडिंग का सीरीज के रूप में दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए पहला डिजिट एच, एच से पी कितना ज़्यादा है, यहाँ आगे की ओर बढ़ रहा है, यानी कि कितना ज़्यादा है, प्लस का आठ किया हुआ। अगर हम एच की बात करें तो प्लस आठ होता है और इसमें आठ जोड़ेंगे तो सोलह, सोलह किसका होता है, पी का होता है। उसके बाद देखिए पी से यहाँ पर एक्स, यहाँ पर भी आठ बढ़ा, यहाँ पर भी आठ बढ़ा, हमें आगे और आठ बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि एफ में हम आठ जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, एफ का छः होता है, इसमें आठ जोड़ेंगे तो चौदह, चौदह किसका का होता है, एन का होता है। अगर आप लोग कोडिंग डिकोडिंग का आप नंबर ये पूरा नहीं याद किया तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत होना है, इसलिए आप एक काम कीजिएगा, किसी भी पेज में लीजिएगा और ए से लेकर जेड तक लिखे, उसके नम नीचे एक दो तीन चार पाँच छः छब्बीस तक लिख दीजिएगा और फिर से एक बार उल्टा भी लिख दीजिएगा, जिससे आपको याद करने में दिक्कत नहीं। उसी प्रकार आपको किसी दीवार पर चिपका देना और डेली याद करते जाना, उसको आसानी से आपको याद हो जाएगा। एक बार दो बार आप लोग देखते रहिएगा तो पूरी तरह से याद हो जाएगा, बस इतना जरूर कीजिएगा आप लोग काम। उसके बाद देखिए इसमें एन चार आठ बढ़ाने के बाद एन एन मिल गया। उसके बाद लास्ट में देखिए कितना बोला, अगर दूसरे डिजिट की बात करें तो एस, एस से यहाँ पर के है, यानी कि कम किया गया, कितना कम किया गया, आठ कम किया गया, यानी कि पहला में आठ बढ़ाया गया, दूसरा में माइनस आठ किया गया, यानी कि यू से हम आठ घटा देंगे तो यू का इक्कीस होता है, इक्कीस में से आठ जाएगा तो कितना हो जाएगा, तेरह, तेरह किसका होता है, एम का होता है, यानी कि एन एम मिलेगा। एन एम कहाँ दिया गया, दूसरा नंबर सेकेंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जैसा कि मैंने बोला, जैसे ए से लेकर आपको B C D E F आपको पूरा कहाँ तक लिखना है, जेड तक। इसके नीचे जो है एक दो तीन चार पाँच इसी प्रकार लिखते जाना है और किसी पेज पर लिख कर दीवार से चिपकाना है और याद करना है। जैसे ए का वन, बी का दो, सी का तीन, डी का चार, ई का पाँच, इसी प्रकार आपको याद करना है। और उसके बाद ये सब हो जाए, ये फर्स्ट वाला याद हो जाए तो उसके बाद आपको उल्टा भी याद करना है। जैसे ए लेना है पहला इधर और इधर जेड लेना है, यानी कि ए और जेड विपरीत हो जाएगा। उसी प्रकार बी और वाई विपरीत हो जाएगा, सी एक्स विपरीत हो जाएगा, डी डब्ल्यू विपरीत हो जाएगा, ई भी विपरीत हो जाएगा। इसी प्रकार याद कर लेंगे तो आपको कोडिंग डिकोडिंग का एक भी क्वेश्चन नहीं फंसने वाला, इतना जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए एक और कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया गया जो एनालॉगी के रूप में। देखिए यहाँ पर डीजीएस और यहाँ पर पीईसी है। अगर आप ध्यान से देखें तो पहला डिजिट को हम लास्ट में ले जाने की कोशिश करें तो यहाँ कितना माइनस किया गया, एक माइनस किया गया। उसके बाद देखें जी से यहाँ पर ई कितना है, यहाँ पर दो माइनस किया गया है। उसके बाद लास्ट में सी एस है तो एस से कितना माइनस किया गया, तीन माइनस किया गया है, यानी कि वन टू थ्री हमें लास्ट से माइनस करते जाना, हमें आंसर मिल जाएगा। तो पहला ई है तो ई से हम एक माइनस कर देंगे लास्ट में जाने के बाद तो कितना हो जाएगा, उसके बाद जो है एच हो जाएगा। सॉरी यहाँ पर एच से ई के बाद जाने के बाद लास्ट में हमें जाना है तो इसलिए यहाँ पर डी हो जाएगा एक माइनस करने के बाद। उसके बाद एच से हमें दो माइनस करना है, यानी कितना हो जाएगा, एफ के बाद जी एच होता है और लास्ट में क्या है, के से हमें तीन माइनस करना है, कितना हो जाएगा, एच हो जाएगा, क्योंकि एच के बाद आई जे के होता है, यानी कि एच एफ डी कौन सा ऑप्शन है, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। इसमें कुछ नहीं करना, बस पहला डिजिट को हमें लास्ट में ले जाकर माइनस एक कर देना है, दूसरा डिजिट को ले जाकर बीच में जो हमें माइनस दो करना है, तीसरा डिजिट को हमें माइनस तीन करना है, आंसर मिल जाएगा।
यहाँ पर देखिए एक और सीरीज का क्वेश्चन दिया गया है। अगर आप ध्यान से देखें 416, 341, 276, अगर इस प्रकार कोशिश करें इधर जाने की कोशिश तो इधर घटते जा रहा है। अगर हम इधर से जाएंगे तो इधर देखिए 116 से 141, 176 ये बढ़ते जा रहा है। आप किसी भी प्रकार से बना सकते हैं। मान के चलिए हम इधर से बना लेते हैं, देखिए 116 से 141 कितना बढ़ रहा है, यहाँ पर जो है टोटल कितना बढ़ गया, 25 बढ़ गया। उसके बाद देखिए 141 से 76 कितना बढ़ गया, 35 बढ़ गया। यानी कि आप ध्यान से देखिए 25 35, यानी कितना का अंतर आ रहा है, यहाँ पर 10 का अंतर आ रहा है। इसको थोड़ा मिटाते हैं। तो अब आप ही लोग बताइए 176 से यहाँ पर कितना होगा, यहाँ पर 10 का अंतर जा रहा है, यानी कि 25 के बाद 35, 35 के बाद कितना होगा, इसमें 10 बढ़ा देंगे तो 45 मिल जाएगा। अगर हम 176 में 45 ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 221 हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं करना है, बस सभी में जो है 10-10 बढ़ाना है डिफरेंस के अनुसार। जैसे 116 से 141 के बीच 25 का डिफरेंस था, उसके बाद यहाँ पर 35 का डिफरेंस है, और उसके बाद देखिए इन दोनों का भी डिफरेंस कितना का है, 10 का है। 10-10 सभी में आगे बढ़ाते जाना है और डिफरेंस को हमें आगे की ओर लेते जाना है। उसी प्रकार हमें आंसर मिल जाएगा। अगर आप सिंपली बनाने की कोशिश करें तो 25, 35, 45, 55, इसी 65 इसी प्रकार आगे बढ़ेगा। यहाँ पर देखिए एक और कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन दिया गया है। कॉम्बैक्ट को इस प्रकार लिखा गया है, क्रिएट को इस प्रकार लिखा गया है, तो हमें बताना है क्रेडिट को कैसे लिखा जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें तो देखिए पहला में क्या किया गया है, सी से देखिए यहाँ पर आप ध्यान से देखें तो एक एक स्थान बढ़ाया गया, मानकर चलिए डी बढ़ रहा है यानी कि एक स्थान प्लस वन हो रहा है। उसी प्रकार ओ से यहाँ पर पी हो रहा है यानी कि दो यानी कि एक बढ़ा यानी कि प्लस वन करने के बाद दूसरा डिजिट में दिया गया है। एम से अगर हम जाने की कोशिश करें तो एन दिया गया, यहाँ पर प्लस वन किया गया है। अगर अब इसी प्रकार हम कोशिश करें क्रेडिट में बनाने का तो पहला सी जो है वो कै नंबर पर यहाँ पर गया, तीसरे नंबर पर गया, तो यहाँ पर भी सी है तो यानी कि ये कै नंबर पर चले जाएगा, 1 2 3, यानी यहाँ पर डी आ जाएगा। उसके बाद देखें दूसरा में ओ दिया गया, ओ कहाँ पर है, यहाँ पर भी दूसरा नंबर पर पी है। उसी प्रकार हमें आर का यहाँ पर दूसरा नंबर ले जाने, एक प्लस करने के बाद एस हो जाएगा। और तीसरा में क्या है, एम है, एम जो है पहले स्थान पर आया हुआ है एन करके रूप में, तो यहाँ पर ई है तो ई वाला पहले स्थान पर आ जाएगा, प्लस वन करके तो कितना हो जाएगा, एफ हो जाएगा। अगर हम इतना ही से चेक करके देखें एफ एस डी कौन सा ऑप्शन दिया गया, यहाँ पर है, बाकी किसी में एफ एस डी नहीं दिया, यानी कि यही करेक्ट हो जाएगा। बाकी चेक करने का हमें कोई जरूरत नहीं, बस दो ही तीन डिजिट से आपको देख लेना है जो कौन सा ऑप्शन बैठ रहा है, बस उसी प्रकार आपको टाइम वेस्ट नहीं करना है। यहाँ पर देखें नीचे दिए समीकरण को गणितीय रूप में हमें सही बनाना है, हमें बताना है कौन सा ऑप्शन लेने के बाद आपको जो है सेटिस्फाइड जो है 24 कर जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन को मैं छोड़ देते हैं क्योंकि ये सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग के लिए ही है, तो आप लोग प्रैक्टिस कीजिएगा तो इस क्वेश्चन को आप सिंपली बना लीजिएगा, कोई इसमें हार्ड नहीं, बस आपको बारी बारी से ऑप्शन लेना है जिससे जो आपको टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए टाइम वेस्ट नहीं होने के चाहिए, वीडियो लंबी हो जाएगा। इस प्रकार के क्वेश्चन हम इसलिए छोड़ देते हैं, आप लोग खुद बना लीजिएगा। यहाँ पर दिए प्रश्न आकृति के चिन्ह स्थान पर हमें कौन सा आकृति यहाँ पर बताना है, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखें तो एक्स पहले देखिए, एक्स कहाँ जा रहा है, यहाँ पर एक्स था, उसके बाद देखें एक्स के जगह पर यहाँ एरो आ गया, सॉरी यहाँ पर एरो नहीं बल्कि एम आ गया, एक्स के स्थान पर एम आ गया, क्योंकि देखिए एरो इसमें भी है और इसमें भी है, एक्स के जगह पर सिर्फ एम चेंज हुआ है। उसके बाद अगर आप ध्यान से देखें तो एम कहाँ जा रहा है, ऊपर में दो स्थान आगे बढ़ गया, यानी कि यहाँ पर सबसे ऊपर आ गया। अब ये कहाँ जा रहा है, फिर से ये जो अब नीचे की ओर जाएगा, वो ही दो स्थान आगे बढ़ेगा, यानी कि एम जो अब नीचे की ओर आएगा दो स्थान, यानी कि यहाँ पर आएगा इस वाले फिगर में, इस वाले में। तो यहाँ पर देखिए एस आ गया, यानी कि जो है वो एक्स एम एस ये जो है आगे की ओर बढ़ रहा है और दो दो स्थान चेंज हो रहा है और नीचे के आने के बाद ये पलट जा रहा है, यानी कि अब ये फिगर हमें दो दो स्थान सभी को बढ़ा देंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। चलिए अब देखते हैं, तो सबसे पहले हम एस के दो स्थान बढ़ा देंगे तो कहाँ चला गया, स्टार की ओर, यानी कि एस यहाँ सबसे टॉप पर आ जाएगा। उसके बाद देखिए एरो जो यहाँ पर दो स्थान बढ़ाएंगे तो कहाँ सी यहाँ पर आ जाएगा, ला सब सेकेंड में आ जाएगा, यानी कि एरो यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद देखिए ये स्टार वाला पार्ट जो है अब कहाँ चला गया, एस तरफ आ जाएगा, यानी तीसरे नंबर पर आ जाएगा, यानी कि स्टार यहाँ पर चला आएगा। उसके बाद सबसे नीचे क्या हो जाएगा, सी वाला पार्ट हो जाएगा, यानी सी सबसे नीचे हो जाएगा। चलिए आंसर देखते हैं, एस यहाँ पर है, एरो ठीक है, टी भी ठीक है और यहाँ पर सी भी ठीक है, लेकिन यहाँ टी जो अब दिख रहा है ये देखिए सभी जो जो संख्या ऊपर में जाता है वो नीचे आने के बाद नया संख्या में बदल जाता है, यानी कि जो ये स्टार वाला पार्ट जो है अब ये न्यू संख्या में बदल जाएगा। न्यू संख्या कौन दिया गया, टी दिया गया, इस कारण फर्स्ट ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। इसमें कुछ नहीं करना है, बस सभी संख्या को दो दो आगे ऊपर की ओर ले जाना है और जो सबसे ऊपर चला गया वो नीचे आने के बाद नया संख्या में बदल जाएगा, बस इतना ध्यान रख लीजिएगा। और जिनको समझ में नहीं आया प्लीज़ रिपीट करके देख लेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए एक और कोडिंग डिकोडिंग का सीरीज के रूप में दिया गया है। अगर आप ध्यान से देखें तो अगर यहाँ से देखें डब्ल्यू से जेड कितना है, एक्स वाई जेड, यानी कि प्लस का तीन किया गया, यानी कि क्यू से भी हमें प्लस तीन बढ़ाना पड़ेगा, यानी क्यू से तीन बढ़ाएंगे क्या हो जाएगा, आर एस टी मिलेगा, पहला डिजिट हमें टी मिल गया। अगर इतना ही से हम चेक करके देखें तो किसी भी, भी पहला डिजिट टी नहीं, यानी कि एक ही ऑप्शन से हमें मिल गया, करेक्ट हो जाएगा दूसरा नंबर। अगर हमें आगे चेक करना है, मान के चलिए इसे हम सेटिस्फाइड नहीं हुए, आगे चेक करना है, उसके बाद देख लेते हैं जी से यहाँ पर आई डी कितना है, जी के बाद एच आई प्लस का दो किया, दूसरा डिजिट में हमें दो किया गया। अगर यहाँ पर हम चेक करके देखें, यहाँ पर पी से देखिए आई से यहाँ के है, आई के बाद जे के, यहाँ पर ये भी प्लस दो हो रहा है, यानी कि इस संख्या में हमें सी से हमें दो बढ़ाना पड़ेगा, यानी कि कितना हो जाएगा डी ई हो जाएगा, यानी कि टी ई मिलेगा। टी ई देखिए यहाँ पर मिल रहा है, यानी कि बिल्कुल सेटिस्फाइड कर रहा है, यानी कि यही सही हो जाएगा। एक और क्वेश्चन है जो आप लोगों के लिए, आप लोग खुद से इसको सॉल्व कर लीजिएगा, इसमें कुछ नहीं करना, बस सिंपल है, आपको सॉल्व कर लेना है। बारह नंबर को सीटिंग अरेंजमेंट का क्वेश्चन दिया गया, आठ व्यक्ति जो है A B C D E F G H एक सीधी पंक्ति में उत्तर की ओर मुख करके बैठे हैं, यानी कि पहले हमें साठ सीट बैठाना पड़ेगा, आठ भी बैठाना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात एक आठ, यानी कि तीन तीन छः दो आठ हो चुका है। अब यहाँ बोला गया है ए के बाईं ओर केवल तीन व्यक्ति है, अगर यहाँ पर यहाँ पर ले लेंगे ए तो इसके बाईं इधर हो जाएगा, यानी कि तीन व्यक्ति इधर हो गया। उसके बाद देखें बी जो है ए के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है, यानी कि ए के दाईं इधर हो जाए तीसरे स्थान पर, यानी कि एक दो तीन, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा, कौन आ जाएगा, बी आ जाएगा। अब बोला गया क्या, बी और डी के बीच में चार व्यक्ति है, यानी कि बी और डी, यानी कि एक स्थान ये दो तीन और चार, यानी कि डी यहाँ पर आया। इसको थोड़ा रिफ्रेश कर लेते हैं। उसके बाद देखिए बोला क्या गया है, एफ जो है जी के दाईं ओर ठीक बगल में है, यानी कि एफ जो है जी के दाईं, यानी अगर यहाँ पर जी के दाएं बोला गया है तो यानी कि यहाँ पर हो जाएगा ठीक बगल में, अब बोला गया सी पंक्ति के किसी भी सिरे पर नहीं, यानी कि सी यहाँ पर हो जाएगा क्योंकि सिरा पर नहीं बोला गया इसलिए सिरा को छोड़ देंगे। उसके बाद देखें ई जो है एच के दाएं ओर किसी एक स्थान पर नहीं, अगर एच यहाँ पर ले लेंगे तभी तो इसके दाएं ओर किसी एक सिरा पर, यानी कि ई यहाँ पर हो जाएगा। अब पूरा रिलेशन कंप्लीट हो गया। हम बताना है क्या एच और ए के बीच में क्यों कितने व्यक्ति है, एच और ए के बीच में दो व्यक्ति है, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जिनको समझ में नहीं आया प्लीज रिपीट करके देख लीजिएगा, आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए ब्लड रिलेशन के इक्वेशन के रूप में क्वेश्चन दिया गया है, बताना है क्या जो एफ जो है ए से किस प्रकार संबंधित, यानी कि एफ यहाँ दिया गया है जो ए से किस प्रकार संबंधित है। चलिए रिलेशन देखते हैं। पहला क्या गया, ए प्लस बी का अर्थ है, प्लस कहाँ पर, यहाँ पर है। पी प्लस क्यू का अर्थ है पी जो है क्यू की बेटी है, यानी कि जो हो जाएगा ए किसकी बेटी हो जाएगा, बी की बेटी हो जाएगा, यानी नीचे आ जाएगा ए, यानी ये बेटी हो जाएगा। इसको हम मेल को जो है प्लस से और फीमेल को माइनस से डिनोट करते हैं, ऐसा रिलेशन बनेगा। उसके बाद दूसरा देखिए परसेंटेज कहाँ पर, ऊपर में है। पी परसेंटेज क्यू का अर्थ है पी जो है क्यू का भाई है, यानी कि बी जो है किसका भाई हो जाएगा, सी का भाई हो जाएगा, यानी इसको प्लस का रिलेशन दे देते हैं। उसके बाद इक्वल टू कहाँ है, या नीचे की ओर दिया गया, यानी इसका अर्थ जो है पी जो है क्यू का बेटा, यानी कि सी जो है किसका बेटा हो जाएगा, सी जो है यहाँ पर हो जाएगा डी का बेटा, यानी कि डी ऊपर में चला जाएगा, यहाँ पर ऐसा रिलेशन, इसको प्लस कर देंगे। उसके बाद देखिए हैच कहाँ पर है, नीचे में है, इसका अर्थ जो है पी क्यू की पत्नी, यानी कि डी जो है किसकी पत्नी है, एफ की पत्नी है, इसको माइनस कर दीजिए, इसको प्लस कर दीजिए। अब हमें बताना है क्या, ए जो है एफ का रिलेशन हमें बताना है। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर जो है सी तो क्या हो जाएगा, सी जो इसका जो है पिता हो जाएगा ए का, और ये जो है सॉरी यहाँ पर जो है ये चाचा हो जाएगा, और बी जो है इसका पिता है, ए का जो है बी पिता है और सी चाचा है, तो इन दोनों का जो पिता है वो कौन है, एफ है, यानी कि ए जो है क्या हो जाएगा, दादा हो जाएगा, इसलिए थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि जो है ये दो रिलेशन ऊपर चला गया। सबसे पहले तो बी हो जाएगा उसका पिता हो जाएगा, और उससे ऊपर जो है बी जो है डी की माता है, और ये एफ जो है उसके पिता है, इस कारण ए जो है उसके दादा हो जाएंगे। आप लोग ध्यान से एक बार देखिएगा तो आसानी से समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखिए अंग्रेजी शब्दकोश में दिए गए को सही रूप से हमें निरूपित करना है। सबसे पहले देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए सभी में पी यू तक सभी सेम सेम दिया, उसके बाद जो है आर आर दिया गया और इसमें टी एस दिया गया, तो इन दोनों को पहले कट कर दिए, पहले तो आर वाला पार्ट होगा, यानी कि आर वाला यहाँ तक दिया गया। उसके बाद देखिए सभी में क्या है, इसमें एस है, इसमें पी है और इसमें ई है, सबसे पहले ई वाला होगा यानी कि चार नंबर वाला हो जाएगा। उसके बाद देखिए बाकी किसी भी ऑप्शन में चार नहीं दिया गया, यानी कि एक ही समय मिल गया, चार इसी में केवल दिया गया, चार से शुरुआत हो रहा है, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर देख लीजिए एक और सीटिंग अरेंजमेंट का बहुत बढ़िया क्वेश्चन दिया गया है, बताना है हमें आठ व्यक्ति दो समांतर पंक्तियों में प्रत्येक में चार व्यक्ति के अनुसार इस प्रकार बैठे हैं कि आसन्न व्यक्तियों के बीच की दूरी समान है तथा पंक्ति के एक व्यक्ति दूसरे पंक्ति की ओर सामने है। देखिए सिंपल है, चार व्यक्ति ऊपर है, चार नीचे, यानी कि एक दो तीन चार और चार नीचे है, और जो है ऊपर वाला दक्षिण की ओर और नीचे वाला उत्तर की ओर बैठा हुआ है, यानी कि हमें छः सात आठ नौ और एक दो तीन चार को बैठाना है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए नौ जो है उनकी पंक्ति के अंतिम बाएं सिरे पर बैठे के व्यक्ति के बगल में है, यानी कि नौ जो है उनके बाएं ओर, यानी कि नौ यहाँ पर आ जाएगा क्योंकि उसके बगल की ओर बैठे, यहाँ पर ये कोई व्यक्ति बैठा है उसके बगल में नौ बैठा, और उस चार जो ठीक सामने है, यानी कि नौ के सामने में चार हो जाएगा।
उसके बाद देखा तीन जो है उनकी पंक्ति के अंतिम बाएं सिरे में बैठा है, यानी कि तीन कहाँ आ जाएगा, अंतिम बाएं, यानी कि यहाँ पर आ जाएगा तीन। उसके बाद और दो उसके ठीक बगल में, यानी कि दो यहाँ पर बचा कौन सा नीचे में, केवल एक बची है, यानी कि एक यहाँ पर हो जाएगा। अब हमें ऊपर का रिलेशन के बारे में नहीं बताना है, क्योंकि देखिए क्वेश्चन में पूछा गया उत्तर की ओर मुख करके बैठे व्यक्ति पंक्ति के अंतिम दाएं सिरे पर कौन बैठा है, यानी कि उत्तर की ओर ये बैठा हुआ है और अंतिम दाएं सिरे, यानी कि देखा अगर कोई भी व्यक्ति अगर ऐसा होगा तो उत्तर की ओर अगर देखेगा तो उसका दाएं इधर होगा और बायां इधर होगा। आप ध्यान से देखें तो सबसे दाएं सिरे पर कौन बैठा हुआ है, एक बैठा हुआ है, यानी कि फर्स्ट रिलेशन करेक्ट हो जाएगा। और जिनको समझ में नहीं प्लीज कमेंट करके जरूर बता दीजिएगा। अगर आप लोग रिपीट करके देख सकते हैं तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा और खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा तो आपको सभी लोग सभी जो है सभी आसानी से समझ में आने लगेगा। यहाँ पर देखो उस विकल्प का चयन किया जो दी गई आकृति में अंतर नहीं, यानी इस आकृति में कौन सा ऑप्शन जो है इसमें दिया गया। अगर फर्स्ट की बात करें तो ऐसा रिलेशन आपको कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ये गलत हो जाएगा। ऐसा तीसरा रिलेशन देखिए ये भी कहीं पर नहीं, क्योंकि ये रिलेशन यहाँ पर पूरा टच करता तभी तो बन पाता नहीं, इस कारण ये भी नहीं होगा। ये वाला देखिए ये बिल्कुल मैच कर रहा है, अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पर ऐसा रिलेशन पूरा देखिए यहाँ साइड में, और ये जो है इस साइड से ये देखिए एक एक बॉक्स कटा हुआ है बिल्कुल, और ये पूरी तरह से मैच कर रहा है, यानी कि जो है ये तीसरा ऑप्शन मिल रहा है। ये तो सबसे सिंपल है, बस इधर से ये इधर आ जाएगा और ये सभी पलट जाएगा, यानी कि उल्टा बनेगा, यानी कि एस जो है सभी में ठीक है। उसके बाद देखिए पाँच जो है सभी में ठीक है, यानी कि इसमें भी ठीक है, एच भी देखिए इसके जगह पर यहाँ पर एच के जगह पर यहाँ पर तीसरे में जो है यहाँ पर देखिए सिक्स लगा दिया, इस कारण ये गलत हो जाएगा। उसके बाद देखिए इसमें जो है चौथे नंबर पर सिक्स दिया गया और यहाँ पर आठ दिया, इस कारण ये भी गलत हो गया। और जो कौन सा बचा, अब केवल जो है ये वाला और ये लास्ट वाला बचा, दो और चार बचा हुआ है। उसके बाद देखिए आठ है, यानी कि आठ तो दोनों में ठीक है। उसके बाद क्या है, आठ के बाद आई के आई दोनों में ठीक है। उसके बाद देखिए बी को हमें डी में बदलना पड़ेगा, तो डी इसमें दिया गया और इसमें बी ही रह दिया, इस कारण चौथा भी गलत है, यानी केवल जो है दूसरा करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कागज को काटने के अनुसार मोड़ा गया और खोलने के बाद कैसा आकृति दिखाई, सिंपल है, बस इसको ऊपर पलट दीजिए और दोनों को इधर पलट दीजिए, सिंपल बन जाएगा। यानी कि ब्लैक वाला की जगह ब्लैक आ जाएगा और यहाँ पर एक वृत्त आ जाएगा, और इन दोनों को जब इधर पलटेंगे तो सेम उसी प्रकार पास वाला पास में और दूर वाला दूर में हो जाएगा, नहीं इस प्रकार लेसर बनेगा, यानी कि चार टोटल वृत्त और चार जो है इस प्रकार का रेकरिंग बन जाएगा। चलिए देखते हैं, यहाँ पर फर्स्ट तो गलत हो गया सिंपली, यहाँ पर क्योंकि देखिए दो एक्स्ट्रा दे दिए, इस कारण ये गलत, ये भी गलत। उसके बाद देखिए यहाँ पर कौन सा ऐसा दिया गया, फोर्थ नंबर करेक्ट हो क्योंकि चार वृत्त और चार रेकरिंग दिया गया है। यहाँ पर देखिए कोडिंग डिकोडिंग एक और क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पर इस प्रकार इसको ऐसा लिखा गया, इसको ऐसा लिखा गया, तो हमें बताना है जब इसको कैसे लिखा जाएगा। अगर आप ध्यान से देखें तो एम से के में कितना किया गया, दो माइनस किया गया। उसके बाद देखिए यू से यहाँ पर भी प्लस वन किया गया। उसके बाद फिर से देखिए जेड से यहाँ पर एक्स जो है फिर से माइनस दो किया और फिर से प्लस वन किया गया, यानी कि हमें पहला माइनस दो, फिर से प्लस वन, फिर से माइनस दो, फिर से प्लस वन करना है तो आंसर मिल जाएगा। जेड से हमें कितना करना है, दो माइनस करना है, एक्स हो जाएगा। ई से हमें एक बढ़ाना पड़ेगा यानी कि एफ हो जाएगा। एक्स कहाँ पर दिया गया, यहाँ पर है और यहाँ पर हमें आगे और चेक करना पड़ेगा, यानी कि बी में हमें दो माइनस करना पड़ेगा, यानी कि जेड हो जाएगा। उसके बाद देखिए एक्स एफ जेड यहाँ पर देखिए इसमें गलत हो क्योंकि यहाँ पर एफ दिया गया, अगर तीन ही ऑप्शन से हमें मिल गया यानी कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
यहाँ पर देखिए जिस प्रकार ये रिलेशन दोनों ऊपर में दिया गया उसी प्रकार हमें ऑप्शन में बताना है कैसा संबंधित होगा। अगर आप ध्यान से देखिए, अगर छः और नौ को हम जोड़ देंगे कितना हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह में नौ से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा पंद्रह में एक सौ पैंतीस बन रहा है, ठीक है। उसके बाद देखिए तेरह और सोलह को जोड़ देंगे कितना हो जाएगा छः तीन नौ, उसके बाद ये कितना हो जाएगा एक एक दो यानी कि उनतीस, उनतीस में हम नौ से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ इकसठ मिल जाएगा। उसी प्रकार हमें सत्रह और सात को हम ऐड कर देंगे तो कितना हो जाएगा चौबीस, चौबीस में हम नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें दो सौ सोलह मिल जाएगा। इसमें कुछ नहीं करना, फर्स्ट डिजिट और लास्ट डिजिट को जोड़ना है, उसमें नौ से मल्टीप्लाई करने के बाद बीच वाला संख्या मिल जाएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ये पूरे बीस क्वेश्चन कंप्लीट होगा। अगर आप लोगों को वीडियो दिल से पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा, अगर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बाकी सारे वीडियो को नहीं देखे तो आप लोग जाकर प्लेलिस्ट में जरूर देख लीजिएगा और हो सके तो अपने लाइब्रेरी में जरूर सेव कर लीजिएगा, जिससे आपको बार बार प्लेलिस्ट चेक करने की कोई जरूरत ना पड़े। इसलिए आप जीडी से रिलेटेड सारे कंटेंट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इन सभी का पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, तो जाकर ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।